नमस्कार दोस्तों, परीक्षाधाम यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जिन्होंने भी अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया करके इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त हो सकेंगे। मैं हूं रुपेश दीक्षित, परीक्षाधाम यूट्यूब चैनल से, और मैं इस वीडियो सीरीज़ में आपके लिए जनरल स्टडीज़ के विभिन्न टॉपिक्स को प्रश्नोत्तर के रूप में डिस्कस करूंगा। तो आज का हमारा टॉपिक है मध्यप्रदेश के संभाग, जिसमें हम 30 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और इसके बाद 10 संभाग एवं बावन जिलों को याद करने के लिए ट्रिक का इस्तेमाल करेंगे। चलिए तो हम प्रारंभ करते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में वर्तमान में कितने संभाग हैं? तो मध्य प्रदेश में वर्तमान में है दस संभाग। ये देखिए, चंबल, ग्वालियर, उज्जैन, इंदौर, भोपाल, सागर, रीवा, शहडोल, जबलपुर और नर्मदापुरम। संभाग से तात्पर्य होता है जिलों का समूह, जिसे हम प्रमंडल या डिवीज़न भी बोलते हैं, और वर्तमान में इनकी संख्या मध्य प्रदेश में है दस। सेकंड क्वेश्चन देखिए, मध्य प्रदेश का गठन किस दिन हुआ? तो ये आपका होमवर्क है, ये आप कमेंट करके बताएंगे किस दिन हुआ है, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन देखिए, मध्य प्रदेश में वर्तमान में कितने ज़िले हैं? तो सीधे याद रखना है इसको, ठीक है। मध्य प्रदेश में वर्तमान में कितने हैं? बावन ज़िले, जिसको हम ट्रिक के माध्यम से याद करने का प्रयास करेंगे तीस क्वेश्चन डिस्कस करने के बाद। तो अंत तक वीडियो के साथ बने रहिए। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, मध्य प्रदेश में कोरोना का पहला केस किस संभाग के अंतर्गत मिला? तो ये मिला है जबलपुर के अंतर्गत, इसको कोविड नाइन्टीन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। कोविड नाइन्टीन तात्पर्य है C O for corona, V I से होता है वायरस, डी फॉर डिसीज, उन्नीस से क्योंकि 2019 में ये पहला केस मिला। तो विश्व में सर्वप्रथम कोरोना का पहला केस कहाँ देखा गया है? तो ये आप कमेंट करके बताएंगे, ये आपका होमवर्क है। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, मध्य प्रदेश राज्य से छत्तीसगढ़ राज्य को कब अलग किया गया? तो ये अलग किया गया इकतीस अक्टूबर 2000 को। ये देखिए, पहले संयुक्त ही था मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, लेकिन अलग हो गया, तो इस तरीके से इसका रूप परिवर्तित हो गया, ठीक है। चलिए छठवां क्वेश्चन देखिए, मध्य प्रदेश का वर्तमान स्वरूप कब से है? तो मध्य प्रदेश का वर्तमान स्वरूप माना जाता है एक नवंबर 2000 से, यानी एक ग्यारह दो हज़ार से। सातवां क्वेश्चन देखिए, सर्वाधिक जनसंख्या वाला संभाग कौन सा है? तो सर्वाधिक जनसंख्या वाला संभाग है इंदौर। और सर्वाधिक जनसंख्या होने का कारण यह भी है क्योंकि यहाँ पर आर्थिक गतिविधि बहुत ज़्यादा होती है प्रदेश की, तो अन्य जो प्रदेश के लोग हैं वो यहाँ पलायन कर जाते हैं, तो जनसंख्या वृद्धि होना स्वाभाविक है। सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला संभाग कौन सा है? तो सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला संभाग है देखिए जबलपुर, एरिया सबसे ज़्यादा है प्रदेश में इसका। नौवां क्वेश्चन देखिए, न्यूनतम क्षेत्रफल वाला संभाग कौन सा है? तो न्यूनतम क्षेत्रफल वाला संभाग है शहडोल, तो ये है यहाँ शहडोल, ठीक है। दसवां क्वेश्चन देखिए, न्यूनतम जनसंख्या वाला संभाग कौन सा है? तो न्यूनतम जनसंख्या भी कहाँ मिलेगी आपको? शहडोल में। जनसंख्या और क्षेत्रफल दोनों ही न्यूनतम कहाँ है? शहडोल में।
ठीक है, सबसे कम लिंग अनुपात किस संभाग में है? यह है ग्यारहवां क्वेश्चन और ये आपको मिलेगा चंबल में। लिंग अनुपात से तात्पर्य होता है किसी क्षेत्र विशेष में पुरुष व स्त्री की संख्या का अनुपात, जिसको प्रति हजार पुरुष के मुकाबले स्त्रियों की संख्या की गणना करके मापा जाता है। ठीक है, तो सबसे कम कहाँ मिलेगा? चंबल में। बारहवां क्वेश्चन देखते हैं कि बीहड़ प्रभावित संभाग कौन सा है? तो बीहड़ प्रभावित संभाग की हम बात करें तो ये कौन सा है? चंबल। और बीहड़ से तात्पर्य क्या हो जाता है कि ये जो चंबल का क्षेत्र है, यहाँ पर चंबल नदी के द्वारा इस क्षेत्र के जो भी स्थान होते हैं, ठीक है, वहाँ क्या होता है कि बड़े-बड़े खड्ड बनाए दिए जाते हैं। ठीक है, तो वहाँ पर चंबल नदी बहती है तो कई प्रकार की काट छांट हो जाती है, तो बड़े-बड़े यहाँ पर खड्ड हो जाते हैं। इसी वजह से यहाँ क्या होता है कि जो डाकुओं के लिए काफ़ी ये फेमस जगह होती है, क्योंकि उनको छुपने में बहुत सहायता मिल जाती है बड़े-बड़े खड्ड होने की वजह से। ठीक है, तो बीहड़ प्रभावित जो संभाग है वो कौन सा होगा? चंबल। तेरहवां क्वेश्चन देखिए, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश में कितने संभाग थे? तो सीधे इसको फैक्ट याद रखना है, तो ये संभाग थे नौ। चौदहवां क्वेश्चन में देखिए, उन्नीस सौ अस्सी में मध्य प्रदेश में कितने संभाग थे? तो उन्नीस सौ अस्सी में मध्य प्रदेश के संभाग हो गए थे कितने? बारह। तो हमने तीन डिवीज़न ऐड किए उन्नीस सौ अस्सी में, कौन कौन से? होशंगाबाद, बस्तर, तीसरा कौन सा था वो आप कमेंट करके बताएंगे। ठीक है, पहले नौ थे, बाद में तीन हो गए, तो कितने हो जाएंगे? बारह। पंद्रहवां क्वेश्चन देखिए, एक नवंबर दो हज़ार को मध्य प्रदेश में कितने संभाग थे? तो एक नवंबर दो हज़ार की स्थिति मध्य प्रदेश में संभाग थे नौ। ठीक है, इसके पूर्व क्या था कि जब छत्तीसगढ़ पृथक नहीं हुआ था तो मध्य प्रदेश में बारह संभाग और इकसठ जिले थे, लेकिन पृथक होने के बाद पैंतालीस जिले बचे और नौ संभाग, जिसमें कि ये शहडोल नहीं था। ठीक है, सोलहवां क्वेश्चन देखिए, शहडोल संभाग किस वर्ष में निर्मित किया गया? तो शहडोल किया गया था दो हज़ार आठ में निर्मित। ठीक है, और अब ये देखिए सत्रहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश का दसवां संभाग कौन सा है? तो ये कौन सा है? शहडोल ही। तो इस तरीके से क्या हो गए थे दो हज़ार आठ में दस संभाग मध्य प्रदेश में। ठीक है, अठारहवां क्वेश्चन देखिए, होशंगाबाद संभाग का नाम बदलकर नर्मदापुरम किस वर्ष रखा गया? तो ये रखा गया था कब? दो हज़ार आठ में। तो दो हज़ार आठ में दो इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखनी है। पहला तो क्या हो जाएगा कि शहडोल संभाग बना दसवां, और दो हज़ार आठ में ही नर्मदापुरम का नाम बदलकर, सॉरी होशंगाबाद का नाम बदलकर, होशंगाबाद संभाग का नाम बदलकर नर्मदापुरम रख दिया गया था। ठीक है, चलिए उन्नीसवां क्वेश्चन देखिए, चंबल संभाग का मुख्यालय क्या है? तो चंबल संभाग का मुख्यालय है मुरैना।
तो चंबल में तीन जो है ज़िले आते हैं, भिंड, मुरैना और श्योपुर। तो इसका हेडक्वार्टर किसे बनाया गया है? मुरैना को। बीसवां क्वेश्चन देखिए, ग्वालियर संभाग के अंतर्गत कौन सा जिला नहीं आता? तो ग्वालियर संभाग के अंतर्गत श्योपुर नहीं आता, बाकी जिले आएंगे शिवपुरी, गुना, दतिया, ठीक है। और बाकी फिर हम आगे देखेंगे तीस क्वेश्चन डिस्कस करने के बाद कि किस संभाग में कौन से ज़िले हैं, कौन से ज़िले नहीं हैं, और ट्रिक के साथ उनको याद करने का प्रयास करेंगे। तो इस वीडियो के साथ बने रहिए। चलिए इक्कीसवां क्वेश्चन देखिए, पूर्व मध्य प्रदेश सरकार द्वारा प्रस्तावित जिला मैहर किस संभाग में आता है? तो ये आता है रीवा संभाग में, ठीक है। सतना से अलग करके मैहर को बनाने की जो है प्रस्ताव रखा गया था अठारह मार्च 2020 को। ऐसे तीन जिले प्रस्तावित किए गए थे, ठीक है। ये देखिए बाईसवां क्वेश्चन, क्वेश्चन सेम, बस थोड़ा सा इसमें क्या बताना है आपको, जो प्रस्तावित जिला नागदा है वो किस संभाग में आता है, ठीक है, वही तीन जिलों में से है ये। तो ये आता है उज्जैन में, ठीक है। उज्जैन से अलग करके क्या बनाने की बात चल रही थी? नागदा, ठीक है। तो ये आपका है उज्जैन। तेईसवां क्वेश्चन देखिए, पूर्व मध्य प्रदेश सरकार द्वारा प्रस्तावित जिला चाचौड़ा किस संभाग में आता है? तो ये आता है ग्वालियर में। और ये आपका होमवर्क रहेगा कि चाचौड़ा को किससे अलग करके बनाने का जो है प्रस्ताव रखा गया था, तो कमेंट करके बताइए, ठीक है। चौबीसवां क्वेश्चन देखिए, उज्जैन संभाग के अंतर्गत कौन सा जिला नहीं आता? धार नहीं आता है, ठीक है। देवास आएगा, मंदसौर आएगा, नीमच आएगा, ठीक है। फिर हम आगे देखेंगे कौन सा इसमें आता है, कौन सा नहीं आता है। तो धार किस में आता है? धार आता है इंदौर में, ठीक है। तो ये उज्जैन में नहीं आता है, ठीक है। पच्चीसवां क्वेश्चन देखिए, इंदौर संभाग में कितने ज़िले हैं? तो इंदौर संभाग में ज़िले हैं आठ, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित संभाग को उनके वर्तमान जिलों की संख्या के अनुसार सही सम्मिलित करिए। तो हम इसको थोड़ा डायरेक्ट देख लेते हैं। भोपाल की बात करें तो इसमें कितने ज़िले हैं? पाँच। शहडोल की बात करें तो इसमें कितने हैं? तीन। जबलपुर में है आठ और रीवा में कितने हैं? चार, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सत्ताईसवां क्वेश्चन सेम, बस यहाँ पे बताना है वही संभाग और जिलों की संख्या। उज्जैन की बात करें तो यहाँ कितने हैं? सात। ग्वालियर की बात करें तो यहाँ कितने हैं? पाँच। सागर में कितने हैं? छः ज़िले। और नर्मदापुरम में तीन ज़िले। और जिसका पहले क्या नाम था? होशंगाबाद, और इसको चेंज कर दिया गया 2008 में, तो इसका नाम परिवर्तित करके रखा गया क्या? नर्मदापुरम। अट्ठाईसवां क्वेश्चन देखिए, सर्वाधिक साक्षरता वाला संभाग कौन सा है? तो ये है जबलपुर। सर्वाधिक साक्षरता का तात्पर्य है कि यहाँ पर पढ़े लिखे लोग ज़्यादा हैं, ठीक है। तो पूरे प्रदेश में सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग कहाँ आएंगे? तो ये जबलपुर संभाग, ठीक है।
उनतीसवां क्वेश्चन देखिए, पन्ना किस संभाग के अंतर्गत आता है? तो पन्ना आता है कहाँ? सागर के अंतर्गत। ये देखिए, ये है सागर संभाग और ये आपको मिल जाएगा पन्ना, ठीक है, जो कि हीरों के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। तो मध्य प्रदेश में जो सर्वाधिक हीरे कहाँ मिलेंगे? पन्ना में ही मिलते हैं, ठीक। निवाड़ी किस संभाग के अंतर्गत आता है? तो निवाड़ी आता है सागर के अंतर्गत। और ये देखिए, ये है सागर संभाग और ये हो गया आपका निवाड़ी। और निवाड़ी बनाया गया था कब? एक अक्टूबर 2018 को। और किससे अलग करके बनाया गया, ये आपका होमवर्क है, कमेंट करके बताइए। तो इस तरीके से हमारे 30 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। अब हम आते हैं संभाग और जिलों की ट्रिक के ऊपर। चलिए, तो सबसे पहले थोड़ा सा हम फॉर्मेट देख लेते हैं कि तीन जिलों वाले संभाग कौन-कौन से हैं। तो ये हैं चंबल, शहडोल और नर्मदापुरम, ठीक है। ये देखिए चंबल, शहडोल और नर्मदापुरम। चार जिलों वाला कौन सा है? तो चार जिलों वाला है रीवा। पाँच जिलों की बात करें तो ये है ग्वालियर, ये हमारा हो गया ग्वालियर, और एक कौन सा? भोपाल। छः जिलों वाला कौन सा होता है? छः जिलों वाला है सागर। सात जिलों की बात करें तो ये कौन सा है? उज्जैन। आठ जिलों की बात करें तो इंदौर और जबलपुर। अब दस संभाग के नाम याद रखने के लिए एक ट्रिक है। तो जैसे अभी उन्होंने देखा था कि भाई चंबल नदी बहुत परेशान कर रही, उथल पुथल मचा रही, तो यहाँ भी मचाई रही है। किन पर? ठीक है, जब इन नर्मदा शहरी वालों का चंबल ने साग भोज उजाड़ा, ठीक है, जब इन नर्मदा शहरी ग्वालों का चंबल ने साग भोज उजाड़ा, तो इस तरीके से याद रखें कि नर्मदा शहर के जो ग्वाले थे वो जा रहे थे चंबल क्षेत्र की ओर, तो वहाँ उनका क्या सब साग भोज उजाड़ दिया, ठीक है, उथल पुथल मचा दी चंबल नदी ने, ठीक है। तो जब से क्या हो जाएगा? जबलपुर, इनसे हो जाएगा इंदौर, नर्मदा से नर्मदापुरम, शहर से बनाएंगे शहडोल, और री से क्या बना लेंगे? रीवा। ग्वाले से हो गया ग्वालियर, चंबल से फिर चंबल है ही, साग में हो जाएगा सागर, भोज से बना लेंगे आप भोपाल, इसका पहले नाम भोजपाल ही था, ठीक है। उजाड़ा की बात करें तो उजाड़ा से उससे बनाएंगे क्या? उज्जैन, ठीक है। आप अपनी भी ट्रिक बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं इसी ट्रिक को फॉलो करें, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हम आते हैं किस संभाग में कौन कौन से ज़िले हैं। तो चंबल की बात कर लें हम तीन ज़िले, तो अब यहाँ देखा था हमने चंबल नदी में डाकू भी थे, ठीक है, वहाँ जो चंबल नदी का क्षेत्र था वहाँ डाकू काफ़ी ज़्यादा हैं, तो उनसे लड़ने के लिए भीष्मदा जो भीष्म जैसी शक्ति होनी चाहिए। तो भीष्म जैसी शक्ति में क्या हो जाएगा, देखिए इसकी ट्रिक ही हो गई भीष्म, तो इसमें क्या हो जाएगा, भी से हो जाएगा भिंड, शाह से बनेगा श्योपुर, माँ से बन जाएगा क्या, मुरैना। शहडोल की बात करें, शहडोल में रहती है कौन, उषा आंटी, ठीक है, तो उस उसे बना लेंगे उमरिया, शाह से बनाएंगे शहडोल, आ से बना लेंगे क्या, अनूपपुर। टी का कोई रोल नहीं है, ठीक है।
नर्मदापुरम की ओर चलते हैं तो नर्मदापुरम में दो टेक है, या तो इससे आप कर लें हरबे हो से या ना हो बाबा है, ठीक है। ना से तो बन जाएगा नर्मदापुरम, हो से बनाएंगे क्या हम होशंगाबाद, बाबा से बनाएंगे क्या बैतूल, है से बनाएंगे क्या हरदा। और ज़्यादा बेटर मुझे यही लगती है हरबे हो, तो यहाँ से हर से बनाएंगे हरदा, बे से बनाएंगे बैतूल और हो से क्या बना लेंगे होशंगाबाद। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। रीवा संभाग की बात करें तो रीवा में क्या होती है, सीधी रस्सी मिलती है, तो वहाँ बोलेंगे क्या रस्सी सीधी है, तो रा से क्या हो जाएगा रीवा, सा से बनाएंगे क्या सतना, सी से बना लेंगे क्या सिंगरौली, और एक सीधी से क्या फिर सीधी है ही। और फिर हम चलते हैं ग्वालियर। तो ग्वालियर में क्या है, जो शिव जी के ग्वाल हैं, ठीक है, उनको गाने बुलाया जा रहा है, तो शिव ग्वाल गाने आना दतिया में, ठीक है, तो शिव ग्वाल गाने आना दतिया में, तो यहाँ से क्या हो जाएगा शिवपुरी, ग्वाल से हो गया ग्वालियर, गाने से हो गया गुना, आना से हो गया अशोकनगर, और दतिया से फिर दतिया ही बनेगा, ठीक है। चलिए हम भोपाल के पास चलते हैं। तो भोपाल में क्या एक मित्र रहता है जिसका नाम क्या है राजवीर राय, तो उससे पूछ रहे हैं भोपाल से है कि नहीं, तो उससे पूछते हैं भोपाल से हो राजवीर राय, तो वो बोलता है हाँ। तो ये देखिए भोपाल से बन गया भोपाल, से से बनेगा सीहोर, राज से बनेगा राजगढ़, वीर से बना लेंगे हम विदिशा, और राय से बना लेंगे क्या रायसेन। अब हम आते हैं सागर संभाग पर, जहाँ पर छः ज़िले हैं, ठीक है। सागर में क्या हुआ है, शादी पे गए हुए हैं, कोई हमारी जो फेवरेट डिश है वो बहुत कम मिल रही है, तो अब उसमें हम छाँट नहीं सकते ना, अच्छी कौन सी है बुरी कौन सी है, छाँट लेते हैं। तो हमारा एक दोस्त है वो सलाह दे रहा है कि वहाँ छाँटना नहीं है ना, जो मिल जाए जैसा मिल जाए ले लेना है। तो वो बोलता है शादी पे छाँटी ना, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया सागर, दी से हो गया दमोह, पे से हो जाएगा पन्ना, छा से बना लेंगे छतरपुर, टी से बनाएंगे टीकमगढ़, और ना से बन जाएगा क्या निवाड़ी। चलिए हम उज्जैन के पास चलते हैं, जहाँ पर क्या है सात ज़िले। अगर मैं देर से ना आऊँ, ठीक है, तो अच्छी बात है ना भाई। तो यहाँ से क्या हो जाएगा अगर मालवा, मैं से बनेगा मंदसौर, दे से बनेगा देवास, रा से बनेगा रतलाम, से से बनेगा शाजापुर, ना से बनेगा नीमच, और ऊ से क्या बना लेंगे हम उज्जैन। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, जबलपुर के पास चलते हैं। यहाँ क्या हो रहा है, एक भाई दूसरे भाई से कह रहा है, क्योंकि वो बहुत थक चुका है, बोल रहा है जा काटना छः नंबर से डंडा, मैं बहुत थक गया हूँ। छः नंबर एक चाकू का नाम है, ठीक है, या कुल्हाड़ी का नाम है, ठीक, जो भी मान सकते हैं। तो वो बोल रहा है जा काटना छः नंबर से डंडा, कोई डंडा काटना है, ठीक है, और वो बोल रहा है कि मैं बहुत थक गया हूँ, ठीक है। तो जा काटना छः नंबर से डंडा, मैं बहुत थक गया हूँ। तो जा से क्या होगा जबलपुर, काट से हो गया कटनी, ना से हो गया नरसिंहपुर, छः से हो जाएगा छिंदवाड़ा, से से सिवनी और डंडा से डिंडोरी, और मैं से मंडला, बहुत से बालाघाट, ठीक है। थक के यहाँ को कोई कंसेप्ट नहीं।
चलिए हमारा लास्ट संभाग है इंदौर संभाग, यहाँ भी कितने हैं, आठ ज़िले, ठीक है। तो यहाँ हम ट्रिक का इस्तेमाल करेंगे, इधर आ बड़ा खाखर भुजा, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कोरोना का इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा, सब लोग यहाँ पर बुझे हुए हैं, ठीक है, और खांस भी रहे ना, तो क्योंकि कोरोना में खांसी चल रही, खा खर खर खांस रहे हैं, ठीक है, इसी से बनाएंगे। तो इधर आ बड़ा खाखर भुजा, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा इंदौर, धर से हो जाएगा धार, आ से हो जाएगा अलीराजपुर, बड़ा से बनाएंगे बड़वानी, खा से बनाएंगे खंडवा, खर से खरगोन, भू से बुरहानपुर, झा से झाबुआ। सो इस तरीके से हमारा ये लेक्चर समाप्त होता है, ठीक है। और यदि आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें, ठीक है। So thanks for watching this lesson and subscribe YouTube channel Parikshadham.